नमस्कार, bermo की साप्ताहिक न्यूज़ डायरी में आपका स्वागत है। इस शब्द की प्रमुख खबरों में bermo अनुमंडल के जरेडी बांध के निकट एक ट्रक के चपेट में आने से पिता पुत्री की मौत हो गई। बताया जाता है कि मंजुरा निवासी श्रीधर महतो अपने परिवार के साथ मोटरसाइकिल से पुपुन की चास से घर लौट रहे थे और उसी समय बांधडी के निकट एक ट्रक की चपेट में आ जाने के कारण उसकी और उसकी पुत्री की मौत हो गई। bermo अनुमंडल के गोमिया और bermo थाना क्षेत्र में नाबालिग बच्ची के साथ दुष्कर्म करने का प्रयास का मामला सामने आया था। गोमिया थाना क्षेत्र के एक स्कूली छात्रा ने अपने शिक्षक पर दुष्कर्म करने का प्रयास का आरोप लगाया था, जो गोमिया थाना में मामला दर्ज कर लिया गया है। दर्ज मामले के बाद आरोपी शिक्षक बोकारो कोर्ट में सरेंडर कर दिया है। इसी प्रकार bermo थाना क्षेत्र के रामनगर में एक अपने ही चाचा ने भतीजी के साथ दुष्कर्म करने का प्रयास किया था। इस संबंध में भी bermo थाना में मामला दर्ज कर लिया गया था। जैसे ही पुलिस की यह जानकारी हुई, उसे छापामारी कर गिरफ्तार किया और तेनुघाट जेल भेज दिया है। नवाडी प्रखंड के कंचकीरो पंचायत के निवर्तमान मुखिया योगेंद्र कुमार रंजन के साथ कुछ लोगों ने मारपीट कर दी थी। बताया जाता है कि ग्रामीणों की शिकायत पर मुखिया घटनास्थल पर गए और कुछ लोग अवैध रूप से जमीन में मकान या चारदीवारी निर्माण करा रहा था। इस घटना पर जब मुखिया ने उन्हें रोकने की कोशिश की तो उसके साथ मारपीट की घटना हो गई। इस संबंध में पेक नारायणपुर थाना में मामला दर्ज कराया गया है। के पेक नारायण पुलिस ने अवैध रूप से कोयला जमा कर बेचने की तैयारी कर रहे तीन आरोपियों को गिरफ्तार कर जेल भेज दिया है। पुलिस ने बताया कि नारायणपुर थाना क्षेत्र के कुछ लोग अवैध रूप से कोयला जमा करके ट्रक के माध्यम से बाहर के मंडियों में भेजने की तैयारी में थे। इसी दौरान बोकारो एसपी के निर्देश पर छापामारी की गई और 20 टन अवैध रूप से कोयला जब्त किया गया और तीन आरोपियों को भी गिरफ्तार कर लिया गया है। सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में एक लाभुक रामचंद्र यादव ने बोकारो उपायुक्त आदेश का पालन नहीं होने का मामला उठाया। बताया जाता है कि रामचंद्र यादव के नाम पे मुर्गी शेड का निर्माण के लिए स्वीकृति हुई थी। स्वीकृति के बाद रोजगार सेवक ने उसकी सारे पैसा को निकाल लिया और लाभुक को नहीं दिया। इस संबंध में जांच किया गया और जांच के बाद रोजगार सेवक अमर बौरी पर मामला दर्ज करने का बोकारो उपायुक्त ने आदेश दिया था, लेकिन आदेश के बाद भी उसके ऊपर कार्रवाई नहीं हुई। यही मामला रामचंद्र यादव ने सरकार आपके द्वार कार्यक्रम में बांध पंचायत में उठाया था।
बोकारो जिला के गोमिया प्रखंड में गोमिया प्रखंड सह अंचल कार्यालय का निर्माण कराया जा रहा है। नए भवन के निर्माण में संवेदक द्वारा कई अनियमितता बढ़ते जाने का शिकायत ग्रामीणों ने लगाया है। ग्रामीणों का कहना है कि प्रखंड कार्यालय यहाँ प्रखंड के वासियों के लिए है, इसलिए इस पर अनियमितता बर्दाश्त नहीं की जाएगी। उन्होंने बोकारो उपायुक्त से मांग की है कि शीघ्र ही जांच कर संवेदक के विरुद्ध कार्रवाई की जाए और भवन निर्माण को दुरुस्त कराया जाए। पिछड़ा वर्ग को 27 प्रतिशत आरक्षण देने की मांग को लेकर आजसू पार्टी ने गोमिया प्रखंड कार्यालय के निकट एक दिवसीय धरना और उपवास का कार्यक्रम किया। उन्होंने राज्य सरकार से मांग किया है कि राज्य में पिछड़े जाति को 27 प्रतिशत आरक्षण दिया जाए। एशिया का सबसे बड़ा मिट्टी का बांध तेनुघाट में इन दिनों उसकी खूबसूरती बिगड़ गई है। मुख्य सड़क के किनारे झाड़ी उगाई है, जिसके कारण बाहर से जो भी पर्यटक आते हैं वे निराश होकर लौटते हैं। इस संबंध में लगातार ने पहले भी खबर को दिखाने का प्रयास किया था, लेकिन प्रबंधन इस पर कोई कार्रवाई नहीं की। लिहाजा राज्य के पूर्व मंत्री माधवलाल सिंह ने जन सहयोग के माध्यम से पिछले दिनों साफ सफाई अभियान को अपने ही चलाया था। उन्होंने राज्य सरकार से मांग किया है कि शीघ्र ही तेनुघाट डैम के किनारे जो झाड़ी उगाया है उसकी साफ सफाई कराई जाए ताकि इसकी खूबसूरती बनी रहे। आप देख रहे थे bermo की साप्ताहिक न्यूज़ डायरी। मैं हूं अनंत कुमार।
न्यूज अपडेट के लिए आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें। आप हमें फेसबुक और इंस्टाग्राम पर भी फॉलो कर सकते हैं। बने रहे लगातार डॉट इन के साथ।